नमस्कार दोस्तों आप सभी का पिल से स्वागत है हमारे इस चैनल पे आज जैसा कि हम सभी लोग जेल रहे हैं देख रहे हैं आप बहुत सारे डिजिटल वालेटस सीकर सकते हैं तो इनी डिजीटल वालेटस में आज अभी 으 अफ एंडिया नए पेमेंट श्रिम लोःन्ज किया है जिसको और गांकरतर में आपसाल किका बहुत इंडिया जिसका नाम है UPI, Unified Payment Interface, तो यह एक बहुत ही अच्छा सिस्टम है, क्योंकि जब हम पेटियम होगरा यूज़ कर रहे थे, तो कहीं लोग कंप्लेंड कर रहे थे, कि वहां से हमें पैसे ट्रांसपर करने में दिख्कत हो रही है, और बहुत सारे चीज़े थी, क्योंकि वह थ इस तरीके से आप बीना कुछ शेयर के एक वर्चौल एड्रेस से सारा पेइमेंट कर सकते हैं, तो यह देखते हम यह UPI कैसे यूज़ कर सकते हैं, सबसे पहले हम Google Play Store पे जाएंगे, तो इस तरके से हम Google Play Store पे गए, यहां से हम सर्च करेंगे, उपर जो सर्च बॉक्स है यहां पे, कि PNB UPI या जो भी आपका UPI का एप्लिकेशन है, वो सर्च करेंगे, और उसे इंस्टॉल करेंगे, तो मैंने यहां से, मैं पहले कर चुका हूँ, इसलिए यहां पे आचुका है, तो हम वापस जाते हैं, उसी एप्लिकेशन पे, तो वहाँ पे वापस जाते हैं, जो मैंने इंस्टॉल कर लिया है, देखते हैं कहां पे चला गया, तो यह रहा PNB UPI का एप्लिकेशन, मैंने इसको немने कर लिया, अगर किया होता तो आपसे रेजिटर के लिए कहता वहाँ पे कुछ personal details डाल के रेजिटर करना पड़ता तो आप उसको रेजिटर करते और इस तरीके से आपको आजाता मैं पहले रेजिटर कर चुका हूँ इसलिए मुझे सर्फ password पूछ रहा है और जब इसके customers थोड़े बढ़ जाएंगे, तो इसमें आपको speed काफी अच्छी मिलेगी, और सबसे बड़ी बात, ये system डारेक्ली आपके bank से जुड़ा होता, इसमें कोई third party नहीं होता, यानि कि आपका bank और जिसे आप pay करना चाहते हो, शिर्फ वो उन दो बंदों का इसमें role होता है, तो आप directly अपने account से किसी को भी pay करते हो, तो इस तरीके से ये मेरा PNB UPI का खुल गया, यहाँ पर आप देख सकते हैं, बहुत सारे option है, pay और collect और यह option है, और फिलाल मैं यहाँ पर गया manage aid pay में, तो यहाँ से मैं, अगर मुझे को एकाउंट aid करना है, तो मैं यहाँ से aid कर सकता हूँ, यह अभी थड़ा slow चल रहा है, और net case, यहाँ पर आप देख सकते हैं, मेरा account दिखा रहा है, जो मैं पहले aid कर चुका हूँ, मैं इस पर click करता हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो भी सारी detail से मैरी दिखा रहा है, यह virtual address दिखा रहा है, और यही virtual address होता है, जिससे हम payment लेते हैं, तो मैं इसको delete कर सकता हूँ, पर मैं अभी नहीं करूँगा, क्योंकि यह बड़ी मुश्किल से aid हुआ था, मैं वापस जाता हूँ, और यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ पर बहुत सारी option है, जिसमें से यह aid, bank account है, तो यहाँ से मैं कोई bank account aid कर सकता हूँ, मैं अलड़ी यह कर चुका हूँ, इसलिए मुझे आप दुबारा करने की जुरूत नहीं है, जो आप पहली बार करेंगे, तो आपको करना पड़ेगा, वापस जाते हैं, और दुबारा try करते हैं, PNB का कोई देख लते हैं, PNB का actually मैं aid कर चुका हूँ, लेकिन दुबारा यह नहीं होगा, पंजाब national bank का यहाँ आया, तो यह बोल रहा है, select account, सारा काम होगा, तो यहाँ से वापस जाते हैं, अब आप कोई दुसरा account try करते हैं, मैं SBI का try करते हैं, क्या पता साइद हो जाए, तो यह रहा है, State Bank of India, इसको मैं try करता हूँ, account does not exist, कोई बात नहीं, यह अभी नहीं ले रहा है, थोड़ा नया सिस्टम है, थोड़ा slow लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें सारी details दिखा रहा है, मेरा नाम, मेरा आईडियो गरा सब्सक्र दिखा रहा है, और यहाँ पर बहुत सारे options हैं, यह manage account, add bank account, और यह आपका, यह pay है, तो यहाँ से आप किसी को भी pay कर सकते हैं, यहाँ पर payment history में मैं आया, तो payment history में देखता हूँ, मैं, मैंने कोई payment उगरा कर रखा है, तो यहाँ पर दिखा देगा, और यह बहुत ही अच्छा secure system है, जहाँ पर आप virtual ID के through pay कर सकते हो, तो आपको just a virtual ID की जुरूत होती है, और उसे भी आप हमेशा change करते रह सकते हो, तो बहुत ही जबर्जस चीज है, क्योंकि इसमें आपको कुछ भी किसी के साथ share नहीं करना पड़ता, ना आपको अपना account number, ना mobile number, ना कुछ भी नहीं share करना पड़ता, जश्ट आपको एक virtual ID share करना होता है, जो जिसे आपको भी भी change कर सकते हो, अगर आपको लगए कि आपने ज़्यादा लोग एक साथ share कर दिया, तो आप उसे दुबारा से cancel करके नया बना सकते हो, यह थोड़ा slow चल रहा है अभी, और वैसे भी सरकारी बैंक का है, तो यह थोड़ा slow ही चलेगा, लेकिन साथ बाद में जब सारे payment होने लग जाएं, तो सब लोग use करने लग जाएं, तो यह सुधर जाएगा, यहाँ पर बोल रहा है कि कोई भी pending नहीं है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, फिर से यह slow हो गया, यहाँ पर यह pay का option है, यहाँ पर collect का option है, यहाँ पर यह view balance का option है, यहाँ से आप अपने account का balance देख सकते हैं, तो अगर आपने account का add कर दिया, तो आपके account का balance यहीं से दिखा देगा, जो कि आपको direct account का balance दिखाएगा, तो यह option बहुत ही अच्छा है, और यह consumer के लिए भी अच्छा है, यहाँ पर हम देखते हैं view balance, तो यह अपने account दिखा रहा है किस account का, यहाँ से मेरे से pin पूछ रहा है, तो मैं यहाँ पर अपने pin डाल दूँगा, तो यह मुझे मेरे balance दिखा देगा, तो यह और यहाँ पर मैं pay पर क्लिक करता हूँ, तो यहाँ पर यह select pay, पूछ रहा किस account से आपको pay करना है, मैंने अपना account डाल दिया, उसके बाद, यहाँ पर यह पूछ रहा virtual address, आपको किस तरीके से pay करना, account पर pay करना है, या virtual address पर pay करना है, तो मैं यहाँ पर virtual address select करूँगा, तो अच्छा, यहाँ पर मेरा virtual address select किया, मैंने अपना virtual address select किया, यह मेरा virtual address है, खीमा at pnb, जिस नाम से मैं किसे से भी payment receipt कर सकता हूँ, और 10,000 तक मैं payment ले सकता हूँ, यहाँ पर बोल रहा है, आप किस से payment लेना चाहते हैं, तो मैंने बोल दिया, कि मैं virtual address ही लेना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मुझे अपना, जिस virtual address payment लेना है, वो डालना होगा, मैं यहाँ पर डालता हूँ, खीमा at icici, जो कि मेरा, अपना icici bank का virtual address है, इस तरीके से आप भी तुरंट लॉग इन कीजिए, और अपने virtual address अपने नाम से बना लिजिए, इसके बाद मैंने यहाँ से submit कर दिया, यह, तो यहाँ पर यह, पूछ रहा है, अमाउंट पूछ रहा है, मैंने 100 रुपे डाला, उसके बाद मैंने यहाँ पर remark डाल देता हूँ, टेस्ट करके, यहाँ पर मैं टेस्ट करके remark डाल देता हूँ, उसके बाद, यहाँ से आप, यह scan code से भी ले सकते हैं, फिलाल मैं नहीं ले रहा हूँ, इसके बाद मैंने यह से submit करूँगा, वो हो जाएगा, तो मैं वापस आ गया, अब यहाँ पर यह collect पर आया, अगर आपको किसी से money collect करना है, तो आप यहाँ से कर सकते हैं, यहाँ से आपने account किस account पर आना है, वो select किया, इसके बाद यहाँ पर virtual address आपको select करना पड़ेगा, यह बोला है search virtual address, यहाँ पर मैंने पैसे डाल दिया, यहाँ यहाँ पर scan QR code से भी कर सकते हैं, उसके बाद यह मुझसे date पूछ रहा है, मैं यहाँ पर date चूच करूँगा, यह आज का ही date है, कब से कब तक मैंने यह जब जिस date का 5 बज़ तक का कर दिया, पांच बज़ तक के अंदर मुझे payment मिल जाना चाहिए, उसके बाद मैं यहाँ पर remarks डाल देता हूँ, test डाल दिया मैंने, अब यहाँ पर मैं submit कर दूँगा, तो यह मेरा submit हो जाएगा, और मुझे ICC bank में जाके वहाँ से payment अप्रूब करना पड़ेगा, जैसे मैं उस application से approve कर दूँगा, वहाँ से payment मेरा आ जाएगा, तो यह सब चुझे मुझे खुद तो करनी नहीं होती है, कोई दूसरा बंदा मुझे payment request करेगा, तो मैं approve करूँगा, यहाँ तो मैं सब कुछ खुदी कर रहा हूँ, इसलिए आपको थड़ा अजीब लग सकता है, लेकिन आप से कोई और request करेगा, तो आपको just approve करना है, तो यहाँ पर बहुत सारे option है, pending approvals, pending status, यहाँ पर आप देख सकते हो, तो शायद अगर कुछ होगा, तो यह दिखा देगा, बट अभी है नहीं, थोड़ा सुलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, मेरे दो pending दिखा रहा है, जो मैंने पहले ही किये हुए थे, तो यहाँ पर 100,00 रुपे कदो दिखा रहा है, इसको मैं जैसे approve कर दूँगा, यह हो जाएंगे, तो यह आपका जो भी vendor होंगे, वो आपको payment request करेंगे, तो आपको सिर्फ approve करना होगा, और जैसे आप approve करोगे, उनको payment मिल जाएगा, तो इस तरी के से यह काम करता है, vendor जो भी दुकान दार या जो भी होंगे, वो आपसे request करेंगे, और आप उसे approve करोगे, तो इसके अलाबा यहाँ पे हम देखते हैं, चेंज पीन का, यहाँ से हम लग आउट कर देते हैं, यह इस तरी के से हमने देखा सारे कुछ, और इस तरी के से मैं PNB से लग आउट कर दी, अब मैं जाता हूँ ICC Bank के UPI में, वो भी हम देख लेते हैं कैसे करता है, तो यहाँ पे आपने देखा, यह ICC Bank का है, मैं यहाँ पे लोग इन करूँगा, और ICC Bank का भी अपने, ICC Bank का एक ही एप्लिकेशन में, सारी चीजे हैं, मैं यहाँ पे अपना User ID डालता हूँ, और उसके बाद मैं लोग इन करूँगा, मैंने जैसे User ID डाला, उसके बाद मैंने यहाँ पे Next पे क्लिक किया, तो यह आपका, फिर आपसे पासवर्ड पुछेगा, तो यह आपसे पासवर्ड पुछ रहा है, आप यहाँ पे पासवर्ड डालिए, यह चुकि ICC Bank का Mobile Application है, जिसमें से आप Simply कर सकते हो, ICC Bank के एक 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 होते हैं, तो अगर आपके पास ICC Bank है, तो ICC Bank में आप लोग इन कीजिए, पासवर्ड डाला मैंने, और मैंने यह गो पे क्लिक किया, इस तरीके से मैं ICC Bank के I Mobile Application पर आ गया, जो बहुत ही बड़ी है application है, सभी बैंकों में मुझे लगता है, ICC Bank का सबसे अच्छा है, यहाँ पर आने के बात देख रहे हैं, यहाँ पर UPI का एक नए अप्संस आ गया है, इस UPI के option पर आप जैसे क्लिक करोगे, तो यहाँ पर manage और transit का दो option में, अगर आपको नया account एड़ करना है तो आप manage पर करोगे, यहाँ से आप create virtual payment address करोगे, अगर आपको delete करना है तो delete करोगे, मैं यहाँ पर click करता हूँ, create virtual address पर, तो अभी यह थोड़ा slow चल रहा है, क्योंकि नया system है, और अभी बहुत ज़्यादा load है, digital payment gateways पे, इसलिए यह थोड़ा slow चल रहा है, क्योंकि अभी जो हमें market में कहा जा रहा है, 40%, 50% का hike हो गया, यहाँ तक कहीं जगा तो 200% का hike हो गया है, debit card uses में, digital payment uses में इसलिए यह दिक्कते आ रही हैं अभी, लेकिन यह दिरे दिरे ठीक हो जाएगा, तो मैं transact पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे अभी error देखा रहा है, लेकिन अभी कुछ दिर पहले यह दिखा रहा था, फिर दुबारा try करता हूँ मैं, तो मैंने यहाँ पे create virtual पे क्लिक किया, अभी भी error दिखा रहा है, transact पे फिर भी error दिखा रहा है, तो UPI का अलग से option भना दिया है इन्होंने, यहाँ पे जाके आप, अभी भी नहीं हो रहा है, थोड़ा slow चल रहा है, नया system है, इसलिए कुछ दिन में यह ठीक हो जाएगा, और यही चीज़ चलेगा, आने वाले दिन में, यही चीज़ चलेगा, क्योंकि यह directly government of India की through है, इसमें कोई third party नहीं, इसलिए यहाँ पे payment रुकने का, payment फंसने का, यह सब कोई दिक्कत नहीं देखिए, आपने मैंने यहाँ पे transaction क्लिक किया, यह बहुत सारे option आ गए, pay to virtual payment address, pay to account number, pay using gift card, collect, from virtual payment, कुछ भी, तो मैंने यहाँ पे choose किया, pay to virtual payment address, तो यहाँ से सारी detail, फिर यहाँ पे मैंने देखा कि कोई payment pending तो नहीं है, यह UPI transaction history है, यहाँ पे मैं देख रहा हूँ, कोई pending तो नहीं है, देखिए, यहाँ पे मेरा जो PNB का है, वो यहाँ पे दिखा रहा है, मैं इसे approve कर दूँगा, तो यह हो जाए कि मैं यहाँ पे accept कर देता हूँ, जैसे मैंने accept किया, यह accept हो रहा है, देखते हैं, होता है, नहीं होता है, ओ, sorry, यह बोल रहा है कि session fail हो गया, और मेरे पास message भी आ गया, चुझकि यह नया system है, तो थोड़ी सी दिक्कते अभी आ रही हैं, लेकिन आने वाले time में यही चलेगा, क्योंकि यहाँ पे कोई third party नहीं है, direct आपके account और आपके vendor के बीच में deal करता है, और यह businessmen दुकानदारों के लिए भी बहुत अच्छी चीज है, क्योंकि यहाँ पे सीधे payment उनके खाते में चला जाता है, तो यहाँ पे देखते हैं, manage पे गया, create virtual पे किया, देखी, यहाँ पे अगर आप नया करना चाहते हों, create कर सकते हैं इस तरीके से आप यहाँ पर देखिए आपको बहुत सारे option दिखा रहा है उपर मेरा account number दिखा रहा है नीचे इस तरीके से बहुत सारे options दिखा रहा है यहाँ पर आप कोई नया virtual address create कर सकते हो जो बहुत easy है या इसको आप select कर सकते हो उसके बाद जैसे आप select कर लोगे तो यह आपका virtual address बन जाएगा तो उसी virtual address पर आप payment ले सकते हो सबसे बड़ी बात आप इस virtual address को हर बार जब चाहे आप change कर सकते हो तो यह सबसे बड़ी बात है जो कि हम account number तो हम रोज change नहीं कर सकते तो हम इससे बाहर आते हैं तो यही सारी चीज़े हैं जो इसको एक खास बनाती है तो इस तरह के सामने देखा दोनों चीज़े PNB का और इसका और सभी बैंकों का तो possible नहीं है